हेलो एब्रिमार, मैं नाम अमर्दीक और आप इस वक देख रहे हैं एक्ट्राक्ट क्लास्ट आज की वीडियो में हम लोग डिस्कुस करने वाले हैं क्लास 10 फिजिक्स के फर्स चाप्टर एलेक्टिसिटी के बारे आए पढ़ते हैं एलेक्टिसिटी एलेक्टिसिटी क्या है what is that electricity एलेक्टिसिटी is a source of energy जी हाँ एलेक्टिसिटी एक तरह का source of energy है जिसके मज़ग से हम घर में जितने भी हमारे appliance है heater हो गया, electric heater हो गया, fan हो गया, light हो गया, television हो गया इन सब चीजों का यूज कर पाते हैं बहुत ही बड़े अमांट अफ एलेक्ट्रिक एनर्जी को यूज किया जाता है इंडस्ट्री में, ट्रांस्पोटेशन में, जहां पर बहुत ही ज्यादा अफ एलेक्ट्रिक एनर्जी को यूज किया जाता है बड़े-बड़े इंडस्ट्री में बड़े-बड़े मशीनों को अटिक को जाने के लिए हम लोगो को पहले एक चीज को समझना बहुत ज़लुरी है वह ए principle लिक्तिक चार्ज अग elnेक्टिक चार्ज केud aunut जसके शका रहो एलेक्टिव चार्ज दो तरह के होते हैं कौन कौन से एक होता है पॉजिटिव चार्ज और एक होता है नेगटिव चार्ज एक होता है नेगटिव चार्ज जेनरली एलेक्ट्रोंस को बोला जाता है पॉजिटिव चार्ज जेनरली प्रोटॉंस रहते हैं तो नेगटिव चार अब बात यह आती है हम लोग यह भी पढ़ चुके हैं जब भी दो सेंट चार्जर सिमिलर चार्जर एक साथ लाएंगे similar charges मतला light charges जब एक साथ लाएंगे मान लेते हैं ये body भी negatively charged है और ये body भी negatively charged है जब इन लोगो past लेकर के आते हैं तो क्या होगा है they repel each other ये जब इसको light charges को जब हम लोग एक साथ लेकर के आएंगे they repel each other and when unlike charges एक positive और एक negative एक साथ पास लेकर के आएंगे they attract each other तो light charges या similar charges उन charges को बोलते हैं which repels each other और unlike charges या opposite charges उन charges को बोलेंगे जो attract each other तो electric charges electric charges के बारे हम जानगे electric charges दो तरह ग्रेंगे एक positive charge हो या एक negative charge हो गया तो एक positive charge हो नेगेटिव चार्ज इनका एक unit होगा इनका SI unit जो होता है वो होता है कुलूब जी हां the SI unit the SI unit of electric charge charge is कुलूब which is denoted by which is denoted by C जिसको हम लोग C से denote करते हैं तो SI unit of electric charge is कुलूब the SI unit of electric charge is कुलूब which is denoted by C जिसको हम लेटर C से denote करते हैं तो यह कुलूब है क्या है और वन कुलूब होता क्या है वन कुलूब अफ चार्ज हम किसको बोलेंगे वन कुलूब is that electric charge which exerts a force of which exerts a force of 9 into 10 ish of 9 newton इतने amount of force exert करेगा किसी दूसरे equal charge पे charge कैसा होना चाहिए equal charge होना चाहिए बल्लब equal quantity charge होना चाहिए तो charge और equal charge पे place 1 meter away from it तो वन कुलूब is that electric charge लिख लेते हैं तो वन कुलूब है क्या वन कुलूब is that electric charge electric charge which exerts exerts a force of 9 into 10 ish of 9 newton on an equal charge on a equal charge placed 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 1 meter away 1 meter away from it 1 one column of charge is equal to 6.25 into 10 ratio of 18 electrons जो होते हैं जी हाँ जी हां वन कुलूब अव चार्ज कितने के बराबर होता है वतलब एक कुलूब और चार्ज में 6.25 into 10 रिश्क ते रिश्क आफ 18 एलक्ट्रॉंस होते हैं ठीक है जैसे कि हम सब को जानते हैं किसी एक मैटर में एक मैटर में दो तरह के चार्ज अधिश् पॉसितिफ चार्ज प्यों इसको हमलोग इलक्ट्रॉंस होते हैं उसको हम बनेगाटीवली चार्ज प्योन जो होता है ऐक प्रोटावन प्रोटोन फार्सस एक पॉसितिव चार्ज आफ वालों Denaire चार्श मोर्गर-20 कोलूंत People live एक positive charge में कितने coulombs होते हैं? 1 positive charge में 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb charge पाई जाते हैं मतलब, the protons, the protons, the protons, forces a positive charge, charge of 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb उसी तरिके से, electron, the electron forces, forces a negatively charged, negatively charged of, negatively charged of 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb जी हा, positive, positive, proton, positive charge जो होते हैं, वो 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb वोन एक proton में या फिर एक electron में कितने coulomb of charge होते हैं? तो 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb 1 electron is equals to 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb अब हम लोग देखते हैं कि यह जो value है अगर एक electron बराबर, एक electron is equals to 1.6 x 10 पावर minus 19 coulomb है और to 1 coulomb is equals to 6.25 x 10 पावर 18 electron से में कैसे आया? तो 1 electron which forces a negatively charged of 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb एक electron 1.6 x 10 ratio of minus 19 coulomb of negatively charged particles को कंटीन करता है इसका मतलब, अगर हम लोग number of electrons 1 ने, number of electrons 1 ने, number of electrons 1 ने, ने, चार्ज, चार्ज of 1 electron चार्ज of 1 electron is equals to 1.6 x 10 पावर minus 19 coulomb अगर एक electron लेते हैं, एक electron का चार्ज कितना होगा? 1.6 x 10 पावर minus 19 coulomb तो अगर एक electron में इतने coulomb of charge है, एक electron में 1.6 x 10 पावर minus 19 coulomb of charge है तो 1 coulomb of charge, 1 coulomb of charge contains, contains number of, contains number of electrons, number of electrons कितने number of electrons होगे इसमें? तो 1 by 1.6 x 10 पावर minus 19 into 1 तो इसको अगर चींज करके लिख सकते हैं, क्या? तो 10 पावर 19 डिवाइड बाइ 1.6 into 1 इसको अगर चींज करके लिखेंगे, 10 x 10 पावर 18 by 1.6 into यहां पर देखते हैं 10 को 1.67 डिवाइड करते हैं, तो अम लो को approximate 6.25 का वाल्यवा इसको एसको अगर मतलग, 1 coulomb of charge 1 coulomb of charge, 1 coulomb of charge, 1 coulomb of charge one column of charge में होते हैं अगर हम बोले one electron contains 1.6 into power minus 19 column of charge then one column of charge is equal to 6.25 little power 18 electrons इतने electrons के बराबर होते हैं one column of charge ये था charge का खाहने ये हम लोग ने पढ़ा positive charge और negative charge के बारे में अगला हम लोग देखते हैं conductors और insulators किसको कहें conductors हम सब को सब जानते हैं चीज़ बचपन से पढ़ते हैं आरे conductors किसको करते हैं दो substance which allows the electric charge to flow in them are called conductors ऐसे substance जो electrical charge को अपने अंदर flow करने देते हैं उसको हम लोग conductors कहते हैं दो substance which allows the electric charge to flow in them are called conductors are called conductors conductors होते हैं का उनसे हैं metals generally कि metals are the good conductor of electricity क्यों होते हैं metals good conductor of electricity कभी ध्यान दियो metals are good conductor of electricity electrons कैसे होते हैं free electrons metals के पास generally free electrons पाए जाते हैं इसी लिए जब metals are the good conductor of electricity electrons ही वो है जो conductor के अंदर flow करते हैं इसी लिए जब भी हम लोग conductors की बात करते हैं तो हम लोग metals के बारे में बात करते हैं because metals have free electrons which flows in the conductor which allows conductor is a substance which allows the electric charge to flow in them इसी लिए metals के बारे में हम लोग जब भी metals से बाते हैं तो metals are good conductor of electricity because they are electro positive metals are good conductor of electricity metals क्योग good conductor of electricity है क्योंकि they have free electrons in its outermost cell उसके outermost cell में free electrons पाए जाते हैं जिसके कारें they are good conductor of electricity alloys alloys का भी good conductor of electricity है लेकिन alloys जो है वो generally metal से थोड़े से कम है good conductor में इसके उनको हम लोग heating effect के लिए यूज किया जाता है क्योंकि उसके अंदर resistance जादा होता है वो बहुती जादा होने के क्या होता है electricity के जो flow of charge का फ्लो है वो फ्लोड़ा सा अपोस करते था चार्ज की फ्लो को अपोस करते था इसलिए alloys को हम जनरली heating effect के लिए यूज करते हैं जैसे कि water heaters में यूज करते हैं ovens में यूज करते हैं alloys को यूज करते हैं हम लोग heating effect के लिए यूज किया जाता है तो ये था conductor का नहीं तो insulators किसको कहेंगे थी किसका opposite insulators are those which does not allow the electric charge to flow through them जो भी सब्सांस अपने अंदर electric charge को flow करने नहीं देगा उनको हम लोग insulators कहते हैं तो insulators कैसे इनको बोलेंगे उड़ हो गया plastics हो गया ये सारे चीज जो होंगे insulators होंगे क्योंकि इनके पास auto muscle में free charges नहीं है जो कि move कर सके इसलिए इन में charge flow नहीं कर पाता है तो इनको हम लोग बोलते हैं insulators insulators are those which does not allow the electric current to flow through them आज को वीडियो में बस इतना ही hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो झापको